वेल्काव विवर्स जर साथे मैंने अपने लास्ट वीडियो में एक्स्प्लेंड किया था एक सुजुकु ग्रिट एटीवन सेल्स का होता है और उसमें कई तरह के कंबिनेशन्स जुड़े होते हैं सबसे बड़ा कंबिनेशन सोला सेल्स का होता है जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बजाया था इस वीडियो में मैं आपको दो टाइप के कंबिनेशन्स एक्स्प्लेंड करूंगा पहला है टावर बोल्ट टाइप कंबिनेशन्स और तुसरा है एल्ट्रॉप टाइप कंबिनेशन्स टावर बोल्ट जो मैंने नाम दिया है इस बेसिकली सिम्बॉलिक और सिमिलरली एल्ट्रॉप भी इसका कोई अच्छली फंक्शन से कोई मक्सद नहीं है इस सिम्बॉलिक सिम्बॉलिक इसलिए है कि जब भी आपके सामने यह नाम आएगा तो आप उस कंबिनेशन्स को याद कर सकें तो जैसा कि मैं आम हर वीडियो में अपील करता हूं अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्स्क्राइब और प्रेस्टा नोटिफिकाशन बटन लाइक शेर इत विज और फ्रेंज और देश्टेशन्स फर वी और गुमेंट्स प्लीज प्लीज गो तो गुमेंट्स बॉमेंट्स बॉक् इस कंबिनेशन अई काल टावर बोल्ट टावर बोल्ट टावर बोल्ट हर गर में मौजूद होता है चाया अम्वीर का गर हो चाया किसी ग्रीव गर हो और एल ट्राव भी दरवाजे के पीछे लगे कुंडी को कहते हैं जिसमें हम पैट लॉक लगाते हैं तो टावर बोल्ट की एक खासित होती है जब वह लॉक पूजिशन में जाता है तो इसका एक हिस्सा गैब हो जाता है जो हमें नजर नहीं आता है जब अनलॉक यह एक टावर बोल्ट का इमेज है ए उसका टॉप है ए और बाटम है बी जब हम उसको लॉक कुशन में ले जाते हैं तो उसका नीचे का हिसा गैब हो जाता है और शिर्फ यह रहा जाता है बी और ए अब बी और ए मैंने इसलिए लिखा है अगर हम ए जहां लिखेंगे तो सब्सक्राइब के अगेस्ट है क्योंकि एक रो में दो नंबर नहीं आ सकते तो बी और ए और थर्ड पुजिशन में अगर हम रखेंगे इसको उल्ट के उल्ट दिया है उल्टने का मक्सद जी है कि वही बात अगर हम ऐसी रखेंगे तो बी और ए रह जाएगा तो इसलिए भी हमने नीचे ले आए हैं और यह सब से नीचे ले आए हैं है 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 यह यह एक पुजिशन जो है वह मैंने एक यह ब्लॉक यह ट्रॉक टाइप कंपेजिशन की बनाई है इसमें क्या होता है यह 8-5 ब्लॉक्स को लिंक करता है सेवन फोर अफ्जवन फोर एंड फोर सेवन इसमें क्या होगा है यह दौनों ही पुजिशन फोर और यह फोर और यह फोर इस फिक्स की होती है यह लोग की होती है तो जिस इस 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 गाल एड्र टाइब कमिनेशन आई एक्स्प्लेंट हो वी एक्स्प्लेइन यूज इस तो कमिनेशन इंप्रेक्टिकली शॉल्विंगे पड़त तो यह पजल है जो हम मिलकर सौल करेंगे सब्सक्राइब करने का सबसे पहला स्टेफ होता है कि जो आपको सामने आसानी से नजर आने वाला सेल खाली है उसको बढ़ने की कोशिश की जैसे कि इस कॉलम में इस आ रहा है और इस कॉलम में भी शिक्स आ रहा है तो इसका मतलब यह हुआ है कि इस ब्लॉक के अंदर सेंटर वाले कॉलम में शिक्स आएगा तो सेंटर वाले ब्लॉक में सिर्फ एक ही पुजिशन खाली है यहां आएगा दूसरा अगर हम देखें इस रो में शिक्स है और नमबर टू रो में भी शिक्स है तो नमबर ठी रो में जो शिक्स आएगा इस ब्लॉक में वह इसमें शिक्स पालडी है तो यहां पर अब नेश्ट है इस रो में जैने के 1,2,3,4,4 में nine यहां रहा है और sixth row,9 यहां यहां आएगा यहां यहां आएगा 9 9 दोस्तों चोटा 9 मैंने लिखा है इसको लेंग्वेज में पैंसल मार्किंग कहते हैं जाने कि पैंसल मार्क किया जाता है जिसको बाद में मटाया जा सके हैं कि अइस सथ आठ्ण नो नौ नुमबर रो में नौ आ रहा है यहां इसका मतलब क्या हुआ इस आ में फस्ट कॉलम कर आएगा यहां ट्वार, हम लेकले यहां लेकलाएगा है यहां नौ और यहान आप यहां भी नो है यह हैं यह भी अगर用 यहां आएगा तो यहां नो इदर आएगा अगर अगर आए इतरोन ऐगा इसका मगतनुक्त क्या हुआ कि इस बॉलोम में नौ शेटर वाले कॉलम में सिल Is जो के यहां पर है नेक्स्ट इस सेवन इदर है सेवन इदर है तो सेवन इदर आ रहा है तो सेवन यहां जाएगा कि दोस्तों अब 9 कॉलम 9 में है और 9 कॉलम 8 में है तो साथ कॉलम में नो यहां इन दोनों में आना चाहिए अब क्योंकि इसमें नौ इदर आ रहा है तो इस ब्लॉक में इसमें नौ यहां पर स्ट्रों में नौ इन दोनों में आना चाहिए दोनों सेल में अब यहां पर 9 है यहां पर 9 है तो इदर से नीचे से फिफ्ट जो कॉलम है उसमें 9 और है तो 9 यहां पर आएगा तो इसका फिफ्ट कॉलम में तीन है और शेकंड ड्रो में भी तीन है इसका मतलब है यहां तीन नहीं आएगा यहां तीन यहां यहां आएगा इसमें पैंसिल मार्क लगा जेते हैं तीन और तीन अब अगर सेकंड़ एन थारट रो में 3 आ रहा है इस ब्लॉक में तो फरस्ट प्रो में 3 आएगा यह आप फस्ट कॉलम में 8 है इसका मतलब आथ इस कॉलम में आना चाहिए इसमें सिर्फ एक ही सेल्ट खाली है तो आठ यहां पर आ जाएगा कि इस ब्लॉग के अंदर एक और चार इस दोनों सेल में एक और चार आएंगे सिमिलरली इस ब्लॉग में यहां चार नहीं आएगा क्योंकि कर दो कि शाहरे के सा जबी आएगा च्यार ने आएगा जुसका भी हम पैंसल मार्क लगा लेते हैं अफ且ยध NXT का involving आप चार नीचे से इधर आ रहा है तो यहां चार नहीं आएगा तो चार नमबर कॉलम में चार आएगा तो यहां भी हम पैंसल मार्ट लगा लेते हैं चार और चार यहां बढ़ाएगा यहां बढ़ाएगा जो तो आगे चलते हैं इस ब्लॉग में इस रो में पांच यहां है और इस रो में पांच यहां है इसका मतलब है पांच यहां पर आएगा अब सिमिलर ली इस रो में पांच यहां पर नहीं आएगा तो पाँच यहां और नहां आएगा, नेंज़ पाँच या तो कॉलम साथ में आएगा, यहां पर पाँच कॉलम नो में आएगा, पाँच और पाँच, अब यहां पर क्योंकि ऊपर के दुनू बॉक में नौ कलो में आ रहा है इसमें भी आ रहा है क्यों में भी पांच RIGHTStudorf भी गए ठीड दयते हैं है कि कि इसमें भी तो इस Cancer Trung दो है तो euro कि यहां पर साथ आएगा और यहां पर साथ आएगा यहां पर साथ आएगा यहां पैंसल मार्क लगा देखें वो यहां दिर से आ रहा है अब साथ यहां पर है और साथ ही यहां पर है और साथ ही इस रो में है तो साथ जो है वो यहां पर आएगा पांच इस रो में है और पांच इस कॉलम में है तो पांच हमारे को यहां आना चाहिए और सिमिलर ली पांच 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 जहां बराना चाहिए पांच ही यहां बराएगा तो दोस्तों अब मैं एक स्मेल कर रहा हूं कावर बोल्ट कंभीनिशन कैसे यह हमारा एक और चाहर का कंभीनिशन है और एक हमारा चाहर और चाहर यहां आ रहा है दिस चाहर जो यहां पर दोनुन साइड में है इसका मतलब है यह ओपन पोजिशन में टावर बोल्ट है और चाहर एक यहां आ रहा है एक चाहर यहां आ रहा है अगर हम यह जूम करें कि यह चाहर एक के साथ कंभीनिशन बनता है और एक चाहर कंभीनिशन यहां बन रहा है तो यह हमारा टावर बोल्ट कंभीनिशन बनेगा जो के यहां पर एक आ जाएगा एक चाहर एक चाहर और एक चाहर लेकिन हाउ जस्टिफाई इट जस्टिफाई करने के लिए यह हमारा साथ और चाहर का कंभीनिशन बना है और नीचे भी साथ इस साइड में आएगा और चाहर नहां आएगा साथ और चाहर का कंभीनिशन बन जाएगा एक बार फिर दियान से सुनिए अगर हम इस सेल में चाहर को एज्यूम कर लें तो हमारा यह कंभीनिशन बन जाएगा एक चाहर एक चाहर और चाहर एक अगर हमने यह चाहर इस बंद रहा है और साथ साथ के शचको यहां आके ब्रेक होता है चार और साथ के जरी है है इसका मुद्छ यह हुए कि हमारा चार की सेलेक्शन जो है यह दिस्टिफाइड है है तो अगर यह चार यहां पर है हमने कर लिया है तो यह पांच पैंसल मार्ट जो हमने यहां लगाया था यह पांच फिक्स हो जाएगा यहां पर कि अगर यह पांच यहां फिक्स होता है यह पांच यहां फिक्स होता है प्रेंट्स अगर पांच यहां फिक्स होता है यह एक यहां फिक्स होता है और चार हमारा यहां पर फिक्स होता है यह हमारा एक यहां फिक्स होता है और चार यहां फिक्स होता है दोस्तों अगर हमने पांच यहां फिक्स किया है तो यह फिक्स पांच यहां होता है अगर हमने दो यहां फिक्स किया है तो दो यहां रहेगा तो यह आ जाएगा आपका एक तो तीन चाह आठ्ट आठ्ट और आठ्ट और आठ्ट तो आठ यहां है तो आठ्ट यहां आजाएगा दो इस लाइन में आ रहा है इस कॉलम में आ रहा है तो दो इस कॉलम में आएगा तो डैट मीन दो यहां पर और यहां पर आएगा यहां इसका पैंसल मार्क लोग लगा लेके दो और तो चार और चार और चार यहां अगर हम चार यहां लगा रहे हैं तो चार ही जहां पर आ रहा है इसकी तैसल मार्क लगा लेते हैं चार और चार यह एक है तो यहां पर आएगा एक यह एक और चार पैंसल मार्क यह एक और चार पैंसल मार्क मेर्ण निए यह तीन जहां नहीं आएगा तीन जहां नहीं आएगा तीन जहां पर आजाएगा तीन जहां और तीन जहां और तीन जहां तीन और तीन ये हमारा दो, साथ, और आठ बचिगा हूँ अब हम तीन यहां लेते हैं और तीन यहां लेते हैं तो ये तीन उपर से आरा यहां पर तीन आएगा ये हमारा पांच बचिगा है और ये हमारा नौ आगिया एक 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 ये एक आगिया एक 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 कि नएं एन नाइउ त यहां आगया हमारा दो ऊ और इहां मेरा या मेरा ना अगर पांच आँ आ हैं तो पांच हमा落गा कि यहां आ आ जागया कि अ । आछ अगर आठ यहां ले रहे हम तो आठङ हमारा यहां पर आ घा सो ये हमारा तेन यह लान पर थेजिए हमरा तीन काई तो चाइए आ कि ऐगा है ईसाइँ है और एक कि यहाँ है ए एक एक यहाँ आए और दो और कि न साथ कि साथ यहाँ है और दो अधराया कि टू टू यहां आया है यहां पर हम लगे एट यहां पर आएगा आपका दो यह चार और नौ तो हमारे चार इतर है तो चार यहां आगिया और नौ यहां आएगा एक दो छे और आठ दो साथ और साथ यहां ने आया तो साथ यहां पर आगया और आठ उपर चला गया है तो यहां हम लेकर दो साथ आठ लेने हैं यहां पर इस ब्लॉक में इस कॉलम में दो साथ और आठ ने आना है तो आफ इस में नहीं आएगा आठ इस में नहीं आएगा आठ इस साथ यहां आगया और दो दो यहां दो यहां दोस्तो जैसा कि हमने इसको शॉल्ट किया है उसमें हमने मेन हेल्प ली है टावर बोल्ट कंबिनेशन की और एलड्राव कंबिनेशन की तावर बोल्ट कंबिनेशन हमने यह बनाया था एक चार चार एक एक चार हमने प्रिजूम किया था कि यह सेल जो है इसमें चार आता है तो यह टावर बोल्ट कंबिनेशन बन जाती है लेकिन इसको जिस्टिफ़ाई करने के लिए हमने एलड्राव कंबिनेशन को जूस्ट किय एल ड्रॉप कंबिनेशन में क्या था साथ इस तरफ आ रहा रहा था चार आलडी यहां फिक्स था साथ की पुशिन फिक्स नहीं थी लेकिन चार की पुशिन फिक्स थी तो वी नियू कि ये चार और साथ का कंबिनेशन बनेगा चाहे साथ जहां हो यहां हो यहां और उपर के ब्लोक में साथ हमारा फिक्स था, चार हमने प्रजूम किया था और साथ चार की कंबिनेशन बन गई थी और इस चेंड को इस साथ और चार ने जाके ब्रेक कर दिया था ताकि ये आगे नहीं पड़े तो इसका मतलु क्या हुँ था कि यहां पर जस्टिफाइब होगी थी कि यहां चार आएगा उसके बाद हम ने कोई कि वह हम लोग उसे क्या कहते हैं कोई नहीं किया सिर्फ विजुल स्कैनिंग से ही बाखी की प्रॉब्लम सॉलिब की है दोस्तों इन दे एंट आई लगें रिक्वेस्ट अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब प्रेस्ट नोटिफिकेशन पटन लाइक और शेयर एंड कुमेंट अगले वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे कंबिनिशन्स और एक्स्प्लें करूंगा जो आपक सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करने के लिए थैंक्यू वर्य मुच्छ